राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको एकादशी के बाद सुनी जाने वाली तुलसी माता की बहुत ही सुंदर कहानी सुनाएँगे। एकादशी का व्रत रखने के बाद व्रत का पारायण करने के लिए द्वादशी को पहले तुलसी की कथा सुनी जाती है। इसके सुनने से एकादशी और द्वादशी दोनों का पूर्ण फल व्यक्ति को प्राप्त होता है। तो आज मैं आपके साथ तुलसी जी की अपनी दादी माँ के मुख से सुनी हुई बहुत ही सुंदर कथा शेयर करने जा रही हूँ। कथा इस प्रकार है। एक बार एक ननद और उसकी भाभी थी। दोनों मिलकर रहती थी, लेकिन भाभी को अपनी ननद की हर बात खटकती थी। ननद तुलसा जी की बहुत बड़ी भगत थी। वह दिन रात तुलसा जी की पूजा किया करती थी और हर काम करते समय जय तुलसा माता, जय तुलसा माता इस तरह से मंत्र जाप किया करती थी। तो एक बार भाभी ने अपने पति से कहा कि जाओ और अपनी बहन के लिए लड़का देख कर आओ, क्योंकि तुम्हारी बहन शादी के लायक हो गई है, लेकिन बहुत ही गरीब घर ही ढूंढना। भाई को उसकी बात अजीब लगी, लेकिन फिर भी वह उसके कहने से अपनी लड़ अपनी बहन के लिए घर ढूँढने के लिए निकल पड़ा और कुछ ठीक ठाक सा, ना तो बहुत गरीब और ना बहुत ही ज़्यादा अमीर घर उसके लिए ढूंढ लाया। भाई ने अपनी बहन का रिश्ता उस घर में कर दिया। शादी का दिन आया, लेकिन भाभी अपनी ननद से हमेशा ही गुस्सा रहती थी। इसीलिए उसने अपने मन में विचार किया कि यह सारा दिन तुलसा जी तुलसा जी करती है, तो मैं इसकी शादी में कोई भी सामान नहीं दूँगी, उसकी जगह सिर्फ तुलसा जी ही दूँगी। और उसने दहेज के लिए कुछ भी सामान की तैयारी नहीं की और कपड़े लत्ते गहने सब की जगह तुलसा जी ही दी। इतना ही नहीं, उसने लड़की के पहनने के कपड़े भी तुलसा जी के बनवाए और गहने भी तुलसा जी के पत्तों के ही बनवा दिए। बारात के आने का दिन करीब आया और बारात जब दरवाजे पर आ गई तो भाभी ने ना तो बारात के लिए कोई भोजन की तैयारी की, ना ही कुछ किया और पतलों में भोजन की जगह तुलसी के पत्ते ही परोस दिए। सभी बाराती पतलों में तुलसी जी के पत्ते देखकर बहुत ही आश्चर्य में पड़ गए, लेकिन क्या कहते, उन्हें बहुत ही गुस्सा आया। जब ननद ने देखा कि बारातियों के खाने की जगह तुलसा जी के पत्ते ही उनकी पतलों में परोसे गए हैं, तब उस बहन ने अपने भाई को बोला कि भाई, मैं आपसे एक विनती करना चाहती हूँ। भाई भी अपनी बहन से प्यार करता था, तो उसने कहा, बोलो बहन, तुम्हें क्या चाहिए? तब बहन बोली, भाई, थोड़ी देर के लिए सभी बारातियों को कहें कि अपनी आंखें बंद कर लें, मैं इस जगह से निकलकर दूसरे कमरे में जाना चाहती हूँ। तो भाई ने सभी बारातियों को थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करने के लिए अनुरोध किया।
सभी बारातियों ने थोड़ी देर के लिए आँखें बंद कर ली और बहन निकलकर उस रास्ते से दूसरे कमरे में गई और तुलसी माता से प्रार्थना की कि भोजन सभी की पतलों में अपने आप स्वयं ही आ जाए। तो तुलसी माता ने उसकी प्रार्थना को सुन लिया और जैसे ही वह बहन वहाँ से निकलकर दूसरे कमरे में जाती है तो सभी की पतलों में छप्पन पकवान अपने आप ही बन जाते हैं। जब बाराती आँखें खोलते हैं तो देखते हैं कि उन प, की पतलों में छप्पन तरह के पकवान रखे हुए हैं। तो वो मन भर कर सभी भोजन करते हैं। बारात के जाने का समय आता है। तब भाभी अपनी ननद को कुछ नहीं देती। उसके कपड़े लत्तों की जगह, गहनों की जगह सभी में तुलसी जी रख देती है। जब ससुर देखते हैं कि दहेज में कुछ नहीं मिला, सिर्फ़ तुलसी के पत्ते हैं तो वह जल्दी जल्दी घर जाता है और अपनी पत्नी को कहता है, देखो, बहू अपने मायके से कुछ नहीं लाई है तो तुम बहू के लिए कपड़े और जेवर तैयार रखना। जब बारात दरवाजे पर आती है तो सास बहू का स्वागत करती है तो देखती है, बहू तो बहुत सारे चमचमाते हुए सोने, हीरे, जवाहरात के गहने पहने हुए हैं, वस्त्र पहने हुए हैं। बहू का बहुत अच्छे से आदर सत्कार किया जाता है, दहेज का सामान खोला जाता है, उसमें भी हीरे, जवाहरात, नाना प्रकार के रत्न, कपड़े निकलते हैं। तो सास ससुर से बोलती है, आप तो कह रहे थे कि बहू कुछ नहीं लाई, लेकिन दहेज में तो इतना सब कुछ मिला है कि आँखें ही चौंधिया जाएँ। तो ससुर जी कुछ नहीं बोले और चुप रह जाते हैं। दो चार दिन के बाद भाभी अपने पति को बोलती है, जाओ अपनी बहन को थोड़े दिन के लिए ले आओ फेरा पाने के लिए। तो बहन के घर भाई जाता है। भाई बहुत ही शर्म के मारे सकुचाया हुआ सा अपनी बहन के घर जाता है तो नीचे ही दरवाजे पर खड़ा रह जाता है। बहन ऊपर से देखती है कि मेरा भाई आया हुआ है। अपने भाई को देखकर वह जल्दी जल्दी नीचे आती है और भाई को कहती है, भाई आपने मुझे इतना दिया कि सारा ही घर चौंधिया गया। भाई हैरान रह जाता है। उसे तो पता होता है कि कुछ भी नहीं दिया था, सिर्फ तुलसा जी के पत्ते ही मेरी पत्नी ने बाँध दिए थे। लेकिन वह तुलसी माता का धन्यवाद करता है और उसकी सास से कुछ दिन के लिए अपनी बहन को अपने घर ले जाने के लिए कहता है। सास कहती है, नहीं, हम तो अपनी बहू को आपके घर नहीं भेजेंगे, हमें तो बहुत ही भाग्यवान बहू मिली है, इसके आते ही हमारा तो सब कुछ मंगल ही मंगल हो गया, सारा घर सोने चांदी हीरे जवाहरात से भर गया।
लेकिन भाई अनुरोध करता है तो सास एक दिन के लिए अपनी बहू को उसके घर भेज देती है। जैसे ही लड़की अपने घर पहुंचती है तो भाभी उसे देखकर हैरान रह जाती है। ननद तो हीरे मोतियों में लदी हुई है जेवरों से और इतने सुंदर वस्त्र पहने हुए हैं। तो भाभी उससे पूछती है, ये कैसे हुआ? ननद जवाब देती है, भाभी ये तो सब तुलसी माता की कृपा से ही बना है। और जब उसकी ननद अपने ससुराल चली जाती है तो भाभी निश्चय करती है कि मैं अपनी लड़की से भी तुलसी की पूजा कराया करूँगी और वह अपनी लड़की को तुलसी पूजा करने के लिए बोलती है, लेकिन लड़की का मन तुलसी पूजा में लगता ही नहीं। लेकिन भाभी अपनी लड़की को मार पीट कर तुलसी पूजा करने के लिए बाधित करती है और लड़की गुस्से में तुलसी जी में कभी झूठा पानी और कभी गंदा पानी डाल आती है। तो थोड़े समय में वह लड़की भी विवाह योग्य हो जाती है। तो उसकी माता उसके पिता को बोलती है कि लड़की के लिए कोई सुयोग्य और अमीर घर ढूंढ कर लाएं। पिता पुत्री के लिए घर ढूंढते हैं, घर ठीक ठाक सा होता है। तो माता निश्चय करती है, जैसे मैंने अपनी ननद की शादी में तुलसी जी का सभी सामान दिया था, वैसे ही लड़की की शादी में भी सभी तुलसी जी का सामान दूंगी। और वह उसी तरह से उस लड़की को भी सभी तुलसी जी से निर्मित गहने, वस्त्र सभी सामान देती है। बारातियों के सामने भी वैसे ही भोजन परोसती है, लेकिन बाराती भी अपने भाग्य को कोसते हुए वहां से चले जाते हैं जब उन्हें कुछ भी खाने को नहीं मिलता। लड़की अपने ससुराल पहुंचती है तो सास उसको तुलसी जी के वस्त्र और गहनों में देखकर बड़े ही अचंभित आ जाती है, लेकिन उसके भाग्य से या तुलसी जी की कृपा से उसको कुछ भी परिवर्तन नहीं होता। और जब तुलसी की वह ससुराल पहुंचती है, ससुराल वाले सारा सामान तुलसी के पत्तों में देखकर उन्हें बहुत गुस्सा आता है और वह लड़की को ऐसे ही उसके मायके में भेज देते हैं। जब माता को पता चलता है कि तुलसी जी की कृपा तो इस पर हुई ही नहीं, वह भी अपने भाग्य पर पछताती है। लेकिन अब पछताने से क्या फ़ायदा। इसी प्रकार जो व्यक्ति जिस मन से, जिस श्रद्धा से तुलसी माता की सेवा करते हैं, वैसा ही फल भगवान तुलसी माता उन्हें देते हैं। द्वादशी के दिन मित्रों, इस कथा को सुनने से व्यक्ति के सभी मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। द्वादशी वाले दिन तुलसी जी की पूजा करनी चाहिए और तुलसी जी के नीचे घी का दीपक अवश्य लगाना चाहिए। इस प्रकार एकादशी के व्रत का पारायण होता है। अगर मित्रों आपको तुलसी जी की यह कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ स्टोरी को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय तुलसी माता अवश्य लिखें। जय तुलसी माता।